हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग। तो फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग का जो पोर्शन है वो है आपके फ्लो ऑफ फ्लूइड। तो लास्ट क्लास में जो प्रीवियस क्लासेस थी उसमें भी हमने बात की थी फ्लो ऑफ फ्लूइड के बारे में। तो फ्लो ऑफ फ्लूइड की जो लास्ट क्लास थी उसमें मैनोमीटर और रोटामीटर के बारे में बात की थी। अब हम आज हम बात करेंगे Venturimeter. तो Venturimeter भी क्या है, एक तरीके का इक्विपमेंट है जो यूज़ किया जाता है आपके फ्लूइड फ्लो को या कहें फ्लूइड फ्लो रेट को मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक, तो ये जो Venturimeter <clears throat> आपको स्क्रीन पे दिख रहा है वो Venturimeter का ये वाला जो आप इनर पोर्शन देख रहे हैं, ये पोर्शन क्या होता है, इनलेट पाइप से अटैच होता है, और ये वाला जो पोर्शन है वो क्या होता है, आउटलेट पाइप से अटैच होता है। और इसमें क्या है, दो कॉनिकल शेप की आपकी ट्यूब अटैच होती हैं। ये कॉनिकल शेप की ट्यूब जो फर्स्ट जो ये ट्यूब है इसको हम कहते हैं कन्वर्जिंग पार्ट, और दूसरी ये सेकंड ट्यूब है इसको कहते हैं डाइवर्जिंग पार्ट। तो दोनों ये ट्यूब हैं, ये दोनों ट्यूब अटैच होती हैं मिडिल पोर्शन से, और मिडिल पोर्शन इसका क्या होता है, नैरो होता है। तो इस नैरो पोर्शन पे जो प्रेशर अप्लाई, जो प्रेशर डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं और जो फ्लो रेट जनरेट हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या है, हम फ्लो रेट को मेज़र करेंगे। तो इस पॉइंट पे क्या है, Venturimeter को यूज़ करके फ्लो रेट को यहाँ पे इस पॉइंट पे मेज़र करेंगे। ठीक, तो बात करते हैं आगे Venturimeter की। तो Venturimeter के जो कंटेंट्स हैं वो हम कवर करने वाले हैं इस टॉपिक में, principles, construction, working, advantage and disadvantage. First बात करते हैं हम प्रिंसिपल की। तो आपके जो प्रिंसिपल्स हैं वो प्रिंसिपल जो Venturimeter का जो प्रिंसिपल है वो डिपेंड करता है बर्नौली इक्वेशन पे। बर्नौली इक्वेशन के हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। बर्नौली इक्वेशन, बर्नौली इक्वेशन में भी हम क्या करते हैं, फ्लो रेट को मेज़र करते हैं। ठीक है, फ्लो रेट को आइडेंटिफाई करते हैं। जब भी किसी भी फ्लूइड का फ्लो होता है पाइप में तो वहाँ क्या होते हैं, वहाँ प्रेशर डिफरेंसेस कॉज होते हैं। किस वजह से, एनर्जी लॉसेस की वजह से। तो यहाँ पर भी क्या है, Venturimeter में कुछ एनर्जीज लॉसेस होंगे जिस वजह से क्या होंगे, आपके प्रेशर डिफरेंसेस क्रिएट होंगे। ठीक है, उन्हीं प्रेशर डिफरेंसेस को हम यहाँ मेज़र करेंगे और वो प्रेशर डिफरेंसेस मेज़र कर, करके ही हम वेलोसिटी या कहें फ्लूइड फ्लो रेट को भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बर्नौली इक्वेशन का यहाँ पे यूज़ किया जाएगा। ठीक, जब भी किसी भी फ्लूइड को हम फ्लो करते हैं तो वेलोसिटी जहाँ इंक्रीज़ होगी वहाँ पे क्या है, आपका प्रेशर डिक्रीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, जैसे देखेंगे हम इस स्लाइड में, इस स्लाइड के अंदर ये आपका जो पोर्शन है, ठीक है, ये क्या है, ब्रॉड पोर्शन है। तो यहाँ पे क्या है, आपके फ्लूइड की वेलोसिटी लो होगी और यहाँ पे जनरल प्रेशर या कहें नॉर्मल प्रेशर यहाँ पे अप्लाई हो रहा होगा। जैसे ही आपका फ्लूइड नैरो पोर्शन में मूव करेगा तो नैरो पोर्शन में मूव करते ही साथ क्या है, यहाँ पे फ्लूइड की वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी। जब वेलोसिटी यहाँ इंक्रीज होगी तो यहाँ पे क्या है, प्रेशर, प्रेशर डिफरेंसेस क्रिएट होना स्टार्ट हो जाए, मतलब प्रेशर ड्रॉप होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा। तो इस पॉइंट पे हम प्रेशर को मेजर करेंगे बाय यूजिंग ऑफ मैनोमीटर। ठीक, अब ये एक फॉर्मूला दिया है आपको, ये फॉर्मूले से आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं वेलोसिटी एट थ्रॉट पॉइंट, मतलब जो मिडिल पोर्शन है आपके Venturimeter का, जिसको हम कहते हैं थ्रॉट, उस थ्रॉट पोर्शन में फ्लूइड की वेलोसिटी क्या है या फ्लूइड रेट कितनी है, तो उसको हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं by using of this formula. तो इस फॉर्मूले को अप्लाई करके हम ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कंस्ट्रक्शन। तो Venturimeter का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है? Venturimeter consist of two tapered या कहें conical section inserted in a pipeline. Means जो आपकी पाइपलाइन होती है, फ्लूइड सप्लाई के लिए जो पाइपलाइन होती है, उस पाइपलाइन के बीच में हम क्या करते हैं, Venturimeter को इंसर्ट करते हैं, Venturimeter को अरेंज करते हैं। तो एक तरफ का जो आउटर, जो आपका बाहर वाला जो पोर्शन होता है, एक पोर्शन आपके इनलेट पाइप से अटैच होता है, दूसरा पोर्शन आपके आउटलेट पाइप से अटैच होता है। तो फर्स्ट बात करेंगे कन्वर्जिंग पार्ट्स। जो कन्वर्जिंग पार्ट है वो आपके Venturimeter का साइड वाला पोर्शन है, मतलब जिसको कहेंगे जो इनर पोर्शन से, जो आपने अभी स्लाइड में देखा था कि जो आपका इनर पोर्शन वाला पोर्शन है, ठीक है, ये जैसे यहाँ देखेंगे हम इस पोर्शन में, ठीक है, ये जो आपके साइड वाला जो पोर्शन है, ठीक है, तो साइड वाले पोर्शन पे यहाँ मैं इंडिकेट करके दिखा रही हूँ कि ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला पोर्शन आपका, ये वाला पोर्शन अटैच होगा इनर पार्ट से, ठीक है, इसको हम क्या कहेंगे, इसको कन्वर्जिंग पार्ट कहेंगे। ये जितना ये यहाँ तक का पोर्शन है, ये आपका कन्वर्जिंग पार्ट है, ठीक है, और ये वाला जो पोर्शन है वो पोर्शन है आपका क्या है, थ्रॉट, जिसको क्या बोल, बोल रहे बोलेंगे हम, बी पॉइंट, ठीक है, बी पॉइंट से इंडिकेट किया है। तो ये पोर्शन क्या है आपका, थ्रॉट है, ये थ्रॉट वाला पोर्शन है। और थ्रॉट वाले पोर्शन के बाद ये जो आपका पोर्शन ये बच रहा है, ये पोर्शन है आपका डाइवर्जन पोर्शन, ठीक है, और ये पोर्शन यहाँ तक है आपके थ्रॉट का पोर्शन, ठीक। अब देखते हैं स्लाइड को। तो converging part starting from a section of Venturimeter attach at inlet pipe, मतलब साइड वाला जो पोर्शन रहेगा वो इनलेट पाइप की तरफ अटैच होगा, ठीक। अदर एंड कन्वर्जिंग पॉइंट का कहाँ अटैच होगा, थ्रॉट की तरफ अटैच होगा। अब थ्रॉट क्या होता है, थ्रॉट मिडिल पोर्शन है, जो जैसा मैंने आपको पहले बताया है, थ्रॉट मिडिल पोर्शन है। तो थ्रॉट का वन एंड जो अटैच होता है वो कन्वर्जिंग पार्ट से अटैच होता है, और अदर जो पार्ट होता है वो डाइवर्जन पार्ट से अटैच होता है। डाइवर्जन क्या है ये डिस्कस किया है अभी, तो डाइवर्जन पार्ट से अटैच रहेगा। और इसका जो डायमीटर रहेगा, थ्रॉट का डायमीटर, तो आपके कन्वर्जिंग पार्ट के कंपेयर में वन फोर्थ और वन थर्ड डायमीटर रहेगा, उससे क्या रहेगा, एक चौथाई पोर्शन रहेगा, ठीक है। और दूसरा क्या है, फॉर एग्जांपल अगर आ, उसका डायामीटर दो एम एम का है या कहें Diameter five centi four centimetre है। फोर सेंटीमीटर डायमीटर अगर आपके कन्वर्जिंग पार्ट का है तो आपके थ्रोट का डायमीटर कितना होगा? वन सेंटीमीटर, ठीक है। तो वन फोर्थ रहेगा आपका डायमीटर थ्रोट का, ठीक। अब नेक्स्ट बात करते हैं डाइवर्जिंग पोर्शन की। डाइवर्जन पोर्शन, पोर्शन क्या होता है? लास्ट पोर्शन है, मतलब क्या है, थ्रोट के बाद वाला जो पोर्शन है this is called diverging part. तो डाइवर्जिंग पार्ट एक तरीके क्या है, आउटलेट, आउटलेट मान सकते हैं आप कि जो आउटलेट वाला पोर्शन होता है पाइप का वहाँ अटैच होता है, ठीक है। उसका लास्ट जो डाइवर्जिंग पार्ट का एक पोर्शन थ्रोट से और दूसरा पोर्शन आउट, आउटलेट पाइप से। और साथ में क्या है, इसमें नैनोमीटर कनेक्ट करते हैं हम पॉइंट ए और बी के बीच में। अब पॉइंट ए और बी की हम बात कर रहे थे तो यहाँ देखेंगे इस स्लाइड में, यहाँ देख रहे होंगे डायग्राम, यहाँ पे क्या है, ये पॉइंट ए बना हुआ है, ठीक है, और ये वाला पोर्शन क्या है आपके पॉइंट बी है, ठीक। तो आपका जो मैनोमीटर है, मैनोमीटर कहाँ अटैच है, मैनोमीटर कहाँ अटैच है, इस वाले पोर्शन में, ठीक है। ये पॉइंट ए और बी वाले दोनों पोर्शन पे मैनोमीटर अटैच है। तो मैनोमीटर को हम यहाँ अटैच क्यों करते हैं, क्योंकि यहाँ से क्या है, आपका फ्लूइड यहाँ से फ्लो हो रहा होता है, ए पॉइंट से फ्लूइड फ्लो हो रहा है बी पॉइंट की तरफ, तो ए पॉइंट की तरफ फ्लूइड फ्लो हो रहा है, तो यहाँ पे क्या है, नैनो मैनोमीटर को यहाँ अटैच कर देंगे। और दूसरा पॉइंट कहाँ अटैच करेंगे मैनोमीटर का दूसरा वाला पोर्शन बी पॉइंट पे, क्योंकि यहाँ पे जो आपका बी पोर्शन है, बी पोर्शन पे सबसे ज़्यादा प्रेशर डिफरेंसेस कॉज होंगे, ठीक है। यहाँ दोनों पोर्शन में ए और बी, ये इस वाला ये जो कन्वर्जन पॉइंट है और डाइवर्जन वाला पोर्शन है, दोनों में प्रेशर डिफरेंसेस कॉज होंगे, एनर्जी लॉसेस होंगी, लेकिन बहुत माइन्यूट होगी तो नेग्लेजिबल होंगी, उनको काउंट नहीं किया जाएगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो प्रेशर डिफरेंसेस कॉज हो रहे हैं फ्लूइड फ्लो रेट, रेट पर, तो ये वाला पोर्शन पे सबसे ज़्यादा होंगे, तो इसी पे हम क्या है मैनोमीटर को अटैच करेंगे, ठीक। अब क्या है, अब करते हैं वर्किंग की बात। अगर वर्किंग की हम बात करें तो क्या करेंगे, first of all water enter at a inlet section. क्या करेंगे, वाटर एंटर कराएँगे इनलेट सेक्शन से। In the converging part it's cover and reaches to the throat. क्या होगा कि वाटर जैसे ही एंटर कराया वो कहाँ पहुंचेगा, कन्वर्जिंग पार्ट में पहुंचेगा, और कन्वर्जिंग पार्ट से कहाँ पहुंचेगा, थ्रॉट में, ठीक। When fluid is allowed to pass through narrow venturi throat, मतलब जब जो फ्लूइड है आपके थ्रोट पर पहुँच जाएगा तब क्या होगा, वेलोसिटी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक, क्योंकि थ्रोट का पोर्शन क्या है, नैरो है, तो जहाँ नैरो पोर्शन है वहाँ पे क्या है, वेलोसिटी आपकी इंक्रीज हो जाएगी, ठीक। जब वेलोसिटी इंक्रीज होगी थ्रोट पॉइंट पे तो आपका प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आपकी जो अप स्ट्रीम वाला पोर्शन है वो शॉर्टर होगा compare to down stream portion, ठीक। अब बात करते हैं इस डायग्राम को देखते हुए कि वर्किंग क्या थी, क्या होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या किया, वाटर को, वाटर यहाँ से सप्लाई हुआ, जब वाटर यहाँ से फ्लूइड सप्लाई हुआ तो कहाँ पहुँचेगा, आपके, आपके बी पॉइंट पे पहुँचेगा, जो क्या है आपका थ्रोट वाला पोर्शन। तो यहाँ पे जब वाटर था, फ्लूइड था, तो फ्लूइड क्या था, काफ़ी ब्रॉड एरिया में था फ्लूइड, तो यहाँ पे क्या है, फ्लूइड की वेलोसिटी क्या होगी, स्लो होगी। फ्लूइड की वेलोसिटी स्लो होगी और यहाँ पे जो प्रेशर अप्लाई हो रहा होगा वो नॉर्मल प्रेशर अप्लाई हो रहा होगा यहाँ पे, ठीक है। जैसे ही आपका फ्लूइड नैरो पोर्शन में एंटर करेगा, तो नैरो पोर्शन में जैसे ही फ्लूइड अंदर एंटर करेगा तो आपका फ्लूइड, आपके फ्लूइड की वेलोसिटी क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी। इंक्रीज क्यों होगी? क्योंकि पोर्शन नैरो है, छोटा पोर्शन है। तो क्या है आपका ये जो यहाँ से जो वाटर है या फ्लूइड कहें तो फ्लूइड क्या है यहाँ से आपका पास होगा तो हाई स्पीड चाहिए होगी। अब इसकी, इसका रीज़न क्या है हाई मीन्स वेलोसिटी इंक्रीज होने का, क्योंकि यहाँ पे जो ब्रॉड पोर्शन है, ब्रॉड पोर्शन पे आपकी स्पीड या कहें वेलोसिटी लो है। जब वेलोसिटी यहाँ लो है तो उसका रीज़न होता क्या है, उसका रीज़न ये है कि जब आपका फ्लूइड फ्लो होगा तो ये ब्रॉड पोर्शन में फ्लो हो रहा होगा तो उसको सरफेस एरिया ज़्यादा मिलेगा, ठीक। फॉर एग्जांपल अगर एक लीटर वाटर आप, आप एक सेकंड के अंदर फ्लो कर रहे हैं इस पाइप के अंदर, ठीक है, जहाँ पे ये ब्रॉड वाला पोर्शन है, कन्वर्जिंग वाला पोर्शन, अगर एक लीटर वाटर और एक सेकंड में आप फ्लो कर रहे हैं तो एक सेकंड ही तो यहाँ पर चाहिए, ये थ्रोट वाला जो पोर्शन है, तो एक सेकंड में ही तो एक लीटर एक लीटर वाटर यहाँ से मूव करेगा बी पॉइंट से। तो एक सेकंड में एक लीटर वाटर कैसे मूव करेगा जब इतना सरफेस एरिया है, तो यहाँ पे तो ईजिली मूव हो जाएगा क्योंकि उसके लिए जगह ज़्यादा है, सरफेस एरिया ज़्यादा है। लेकिन यहाँ इस पॉइंट पे क्या है, सरफेस एरिया कम है। तो सरफेस एरिया कम होने की वजह से क्या होता है, स्पीड जब फास्ट होगी तो एक सेकेंड में एक लीटर फ्लूइड ईजिली फ्लो हो जाएगा। इसलिए हम कहते हैं कि नैरो पोर्शन पे क्या है, आपकी स्पीड फास्ट रहेगी, ठीक, कंपेयर टू कन्वर्जिंग पोर्शन, ठीक। तो जब इस पोर्शन पे बी पॉइंट पे जब आपका फ्लो आएगा, स्पीड फास्ट होगी, तो यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप होना स्टार्ट हो जाते हैं। साइंटिफिकली टर्म में आपकी प्रेशर जब भी वेलोसिटी इंक्रीज होती है तो प्रेशर ड्रॉप होता है, ठीक। तो यहाँ पे प्रेशर ड्रॉप होगा तो इस प्रेशर को हम मेज़र करेंगे बाय यूजिंग ऑफ मैनोमीटर, ठीक है। फिर क्या होगा, आपका फ्लूइड धीरे धीरे क्या होगा, डाइवर्जन पोर्शन की तरफ, डाइवर्जन पार्ट जिसको कहते हैं हम डाउन स्ट्रीम, ठीक है, तो इसकी तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा आपका पाइप, ठीक। जो भी फ्लूइड रहेगा इस, इस तरफ मूव करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आप फ्लूइड जो भी आपके आउटलेट से निकलेगा उसको यहाँ पे फ्लूइड का वॉल्यूम यहाँ मेज़र कर सकते हैं, ठीक है। तो ये प्रेशर डिफरेंसेस मेज़र करके आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं फ्लड फ्लो रेट, ठीक। नेक्स्ट हम बात करते हैं differences in upstream and downstream pressure head can be measure by using of manometer. Already discuss किया है कि जो भी आपकी थ्रोट पे, थ्रोट पोर्शन पे जो भी प्रेशर डिफरेंसेस कॉज हो रहे हैं, ठीक है, उनको मेजर करेंगे बाय यूजिंग ऑफ मैनोमीटर। तो उसके लिए ये फॉर्मूला आपका दिया है, इस फॉर्मूले का आप यूज़ करके आप ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं वेलोसिटी ऑफ fluid, मतलब रियल टाइम में, रियल टाइम में वेलोसिटी, फ्लूइड की वेलोसिटी को आप फ्लूइड फ्लो रेट को ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो यू ए दिया है, यू, यू ए है ए पॉइंट की तरफ जो फ्लो है, जो वेलोसिटी है ए पॉइंट की तरफ उसके लिए दिया है, और थ्रॉट पॉइंट पे जो वेलोसिटी है उसके लिए दिया है आपका you we, ठीक। तो you we आपका मैंने क्या बताया, थ्रॉट पॉइंट की तरफ वेलोसिटी इंक्रीज होगी तो यहाँ पे क्या है, ज़्यादा होगी, तो ज़्यादा वाले को कम में से माइनस करेंगे, तो इसलिए क्या है, ए वाले पॉइंट वाली वेलोसिटी को माइनस करेंगे आप थ्रॉट पॉइंट वाली वेलोसिटी से, ठीक है। सी भी क्या है आपके कॉफिशिएंट है, इसकी वैल्यू ऑलरेडी आपको गिवन होती है, अ, जीरो पॉइंट नाइन एट, ठीक, ये वेलोसिटी कॉफिशिएंट है, ठीक है। और नेक्स्ट वन है आपकी, अ, square root two G, two G means gravitational force और gravitational acceleration due to gravity, और एच, डेल्टा एच है आपके प्रेशर डिफरेंसेस, ठीक है। जो प्रेशर डिफरेंसेस आप मेजर करेंगे मैनोमीटर के थ्रू, तो यहाँ पे प्रेशर डिफरेंसेस पुट कर देंगे। इस फॉर्मूले को यूज़ करके आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं प्रेशर डिफरेंसेस या कहें, अ, फ्लूइड फ्लो रेट, ठीक। अब बात करते हैं एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन क्या है आपकी, अ, जो Venturimeter है लिक्विड के साथ साथ एज वेल एज आप गैस की, अ, फ्लूइड फ्लो रेट को भी मेज़र करने के लिए आप Venturimeter का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, एडवांटेज। एडवांटेज क्या है, पावर लॉस is less. क्या होता है इसमें, पावर लॉस कम होता है। पावर लॉस क्यों कम होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, एनर्जी लॉसेस कम हो रहे होंगे ए पॉइंट बी पॉइंट के साथ। जितने भी एनर्जी लॉसेस जो भी हो रहे होंगे वो थ्रॉट पॉइंट पे, बाकी के ए पोर्शन और बी पोर्शन पे एनर्जी लॉसेस कम हो रहे होंगे। उसका रीज़न क्या है, मैं एक बार डिस्कस कर दे रही हूँ। उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न ये है कि आपका जो ये डाइवर्जन पोर्शन है, डाइवर्जन पोर्शन क्या होता है, कन्वर्जिंग पोर्शन से हमेशा बड़ा होता है। बड़ा होने का रीज़न क्या है, जब भी फ्लूइड आपके डाइवर्जन से थ्रॉट की तरफ होता है तो थ्रॉट की तरफ स्पीड फास्ट हो जाती है। जब स्पीड फास्ट होती है, वेलोसिटी इंक्रीज होती है, तो आपका क्या है, फ्लूइड अगर यहाँ पे डाइवर्जन पोर्शन को आप लॉन्ग नहीं रखेंगे तो यहाँ से स्पीड फ्लो होने की वजह से क्या है, एनर्जी लॉसेस ज़्यादा होंगे। तो हम क्या करते हैं, इस नैरो पोर्शन को धीरे धीरे क्या करते हैं, ब्रॉड करते हैं। जब धीरे धीरे इस पोर्शन को ब्रॉड करते हैं तो आपका ये डाइवर्जन पोर्शन लॉन्ग हो जाता है, और डाइवर्जन पोर्शन लॉन्ग होने की वजह से क्या है, यहाँ पे एडीज फॉर्म नहीं होती हैं, और एडीज फॉर्म नहीं होने की वजह से यहाँ एनर्जी लॉसेस या कहें पावर लॉसेस कम होते हैं, ठीक। Head losses is negligible means convergent और डाइवर्जन पोर्शन पे क्या है, आपके जो लॉसेस होते हैं एनर्जी लॉसेस वो नेग्लेजिबल होते हैं, इसलिए उनको काउंट नहीं करते हैं, बहुत कम होते हैं। अब बात करते हैं डिसएडवांटेज। तो ये Venturimeter जो है एक्सपेंसिव होते हैं, लेबोरेटरी में आप जो यूज़ करते हैं बहुत छोटे-छोटे Venturimeter यूज़ करते हैं, और इंडस्ट्री में जो होते हैं वो थोड़े, अ, मीन्स उनका जो, अ, पूरा सेटअप होता है वो काफ़ी लार्ज होता है, जिस वजह से क्या है ये स्पेस कवर ज़्यादा करते हैं और एक्सपेंसिव होते हैं। ओके, I think ये पोर्शन, अ, आप लोगों को समझ आ गया होगा। Thank you so much.